आज का वीडियो जो है हमारा इस वीडियो में हम देखने वाले हैं OPGM से मंतली कितनी अर्णिंग हम कर सकते हैं तो इस वीडियो में हम OPGM के बारे में जानेंगे साथ ही साथ FX मर्किट की बेसिक इन्फॉर्मेशन भी देख लेंगे ताके वो लोग जो नए है जो नए ट्रेडिंग में आना चाह रहे हैं उनको भी कुछ बेसिक नॉलेज हो जाए या वो लोग जो अल्डेडी ट्रेडिंग कर रहे हैं अभी अभी जिन्होंने शुरुआत की है उनके लिए भी वो बेसिक नॉलेज काम आ सकती है तो basic trading knowledge के साथ साथ OPGM के बारे में हम देखेंगे कि monthly हम इससे कितनी earning कर सकते हैं बहुत लोग का यह सवाल आ रहा है मुझे कि सर एक वीडियो आप इस पर भी बना दो जिसमें आप यह दिखाओ कि performance किस तरीके से है OPGM का कि मैं कोई यूटूबर नहीं हूं कि मैं हर टॉपिक पर वीडियो बनाता रहूंगा लेकिन जो कुछ important video है उसको मैं जरूर कवर करूंगा और कोशिश करूंगा कि जो भी video बनाओ उसमें अच्छे से अच्छी पूरी details में आपको दूँ ताकि आपके जो भी questions है वो सब clear हो जाए चूंकि मुझे जो questions आ रहे हैं वो यही आ रहे हैं कि sir इसका जरूर आप life बता दें किस तरीके से यह perform करता है कितने signals इसके perfect जाते है monthly आप इसको check करके बताएं तो मैं इसमें major currencies पर check करके बताऊंगा किस तरीके से यह perform कर रहा है और आज के दिन में पूरा cover तो नहीं होगा major currency जो हमारी अलग-अलग euro USD USD JPY JPY USD वगेरा वगेरा जो 6 हमारे major pairs हैं मैं उस पर दिखाना चाहता हूं तो इसको मैं तीन चार पार्ट में अलग-अलग बनाऊंगा आज के पार्ट में मैं शायद एक या दो पेर के उपर इसका performance दिखाऊंगा एक ही महीने का वरना छे महीने का पुरा दिखाने में एटलिस ये वीडियो वन आवर के उपर चली जाएगी तो जितना शॉर्ट में अच्छे से मैं बता सकूं उसको मैं इस पर cover करने की कोशिश करूंगा इस वीडियो में तो start करते हैं आज की वीडियो देखते हैं OPGM के बारे में और आज की वीडियो के जो हमारे actual topics हैं जो मुझे भी cover करने इस वीडियो में मैंने या पर link भी लिए हैं तो शुरुवात करते हैं ये question से कि OPGM क्या है इसकी क्यों हर ट्रेडर को जरूरत है तो OPGM जो है ये actually एक FX trading जो होती है उसको ये हमें provide करता है उसकर signals जिसे लोग tips भी कहते हैं जिसके लिए लोग महीने महीने की भी pay करते हैं बहुत सारी company या MLM चल रही है market में जो महीने का fees लेकर के tips provide करती है या बहुत सारे telegrams पे channels है WhatsApp पे channels है या शोशल मीडिया पे बहुत से लोगों ने channels भी बनाए हुए है जिस पर वो लोग अपना tips वगेरा provide करते हैं और लोगों से जिसको basic information नहीं पता होती है कि कब buy करना है कब sell करना है वो लोग उनसे tips लेकर ट्रेडिंग करते हैं तो basically OPGM का full form है Orbit Pips Gainer M यानि के manual के लिए stand करता है इसी का एक auto mode आने वाला है जो auto trading करेगा तो वो OPGM A होगा तो यह फिलाल जो अभी हमने इसको start किया है जो signal provide करता है वो OPGM है ठीक है तो OPGM signal providing system है जो forex trading में use आता है आप इसको MT4 platform पे install कर सकते हो किसी भी MT4 platform पे एक बार आप इसको install कर लोगे तो one year के लिए आपको signal provide करेगा ज़र इसकी जरुरत क्यों है हर trader को देखे जहां तक मेरा experience रहा है trading में अब तक का तीन साल से मैं trading कर रहा हूं तो बहुत जादा तो experience नहीं है लेकिन जितना भी है उस base में बता रहा हूं कि जितना मैंने सीखा है कि जब भी मैं देखता हूं मेरी research में मुझे यह पता चला है कि जो successful trader है जिनसे मैं मिला भी हूं या जिनको online मैं देखता हूं तो मुझे पता चलता है कि उनके पास कोई ना कोई system है जिस system को वो लोग follow करते हैं चाहे वो signal providing system हो चाहे वो set of rules हो चाहे वो फिर कोई automation trading tool हो software हो तो बिना इन चीजों के जहां तक मेरी research है या मेरा personal practical experience है इसके बिना अगर हम trading करेंगे तो कभी भी हम end of the year अगर हम एक साल trading कर रहे हैं तो profit में नहीं हो सकते क्योंकि देखिए हर चीज को जब हम कोई भी business करते हैं या कोई काम करते हैं या कोई work कर रहे हैं जिसको हमें अगर complete करना है तो उसके set of rules होते हैं उसी तरीके से trading के भी set of rules है systems है तो वो system अगर हमारे पास है तो हम एक successful trader बन सकते हैं और जो 95 to 5 का ratio है जिस पर अक्सर मैंने बात की हुई है अपने लोगों को बताते भी रहता हूं मैं के trading में जो है 95% यानि 100 में से अगर कहूं तो 90-95% लोग जो है trading में हमेशा पैसा गवाते हैं यानि वो earning नहीं कर पाते हैं या कुछ वक्त के लिए earning करते हैं फिर बाद में फिर से पैसा गवा देते हैं तो सिर्फ 5 to 10% ऐसे trader है मार्केट में जो continuously monthly या yearly trading अच्छे से करते हैं और हर साल वो अपना जो year end करते हैं वो profit में ही वो निकलते हैं चाहे वो profit 100% का हो 200% का हो 500% का हो या जितना भी हो लेकिन end of the year वो profit में ही निकलते हैं तो अगर हमारे पास opgm रहेगा तो यह system रहेगा हमारे पास जो हमें हमेशा guide करेगा कि किस तरीके से कहां पे कप trade लेना है ठीक है कब sell करना है कब buy करना है तो यह कही न कही एक आपके लिए guidance का काम करेगा और आपके अंदर आपके trading में यह confident build करेगा because जब भी हम personal analyze करते हैं तो वो research पर हमें कही न कही उतना भरोसा नहीं होता है अगर without system हमने trading start कर दिया है तो क्योंकि उसके हमें back test पता नहीं होते कि वो जो चीज हम follow कर रहे हैं वो कितनी बार हमें profit देगा क्योंकि अक्सर practical में यह होता है कि जब हम trading करते हैं without system तो हम अलग-अलग strategy पे बार-बार try करते रहते हैं एक strategy पे trading की कुछ profit हुआ जब थोड़ा बहुत loss होता है तो वो strategy change कर देते हैं हम दूसरी strategy ढूनने लगते YouTube पे तो पता है कि कई channels अभी आगे हैं जो forex trading वगेरा सिका रहे हैं लोगों को या share market trading या crypto trading सिका रहे हैं तो मैं यह कहूंगा कि basic knowledge तो YouTube से आपको मिल जाएगा लिखिन जो practical knowledge है वो आपको फुद ही सीखना पड़ेगा और जब आप वो करने लगोगे तो आपको काफे time लग जाएगा सीखने के लिए तो वो time आपका waste ना हो इसलिए भी आपको OPGM की जरुड़त है मालने जे कोई नया person अगर trading में आ रहा है FX market में अगर कोई start कर रहा है और उसके पास OPGM नहीं है तो पहले तो उसको basic trading सिखनी पड़ेगी 3, 4, 5, 6 मैना practice करनी पड़ेगी practice करने के पास भी कोई surety नहीं होगी कि वो continuous profit कर पाएगा ये नहीं कर पाएगा because हर किसी के अंदर वो talent नहीं होता है जो consistently profit इस market में बनाए क्योंकि ये market ही इस तरीके से बनी हुई है कि यहाँ पे नए लोग या experience लोग भी अगर without set of rules work करते हैं तो end of the year वो loss में ही निकलते है तो ऐसे मैंने बहुत से लोग देखे हैं market में जो 6 माइना 7 माइना अच्छा performance करने के बाद अच्छानक उनको loss होना start हो जाता है मैंने खुद भी काफी loss देखे है खुद भी मैंने trading के इसके लिए मुझे ये समझ में आ गया कि या trading में अगर बने रहना है पैसा कमाना है तो हमारे पास कोई system होना चाहिए जो हमें signals अच्छे signals strong signals प्रोवाइड करें या कोई automation software होना चाहिए जो खुद ही trade करें जिसमें हमारा कोई भी involvement ना हो तो अगर ये दो चीज हमारे पास होगी तो हम forex market हो, crypto market हो या share market हो उसमें हम अच्छी earning कर सकते है तो यही basic वज़ा है कि इन सारी वज़ा से मेरे इसाब से यह एक जरूरत है अगर trader की तो यह पहला question मैं इस पे cover कर चुका हूँ अब आते हैं दूसरे topic पे कि OPGM के benefits क्या है OPGM के benefits में अभी यहां पे मैंने कुछ लिखा भी हूँ जैसे no dependency जैनी कि एक बार आपने OPGM को buy कर लिया तो उसके बाद आपको one year के लिए किसी के उपर depend रहने की जरुरत नहीं है किसी company के signals के उपर depend रहने की जरुरत नहीं है किसी telegram channel के उपर depend रहने की जरुरत नहीं है या किसी trader के उपर आपको depend रहने की जरुरत नहीं है because यह एक आपका खुद system आपके पास आ जाएगा जो one year के लिए आपके पास ही होगा जिसको आप MT4 पर install करके खुदी जब आप install कर लेंगे तो आपको यह signals प्रोवाइट करेगा तो यह एक इसका benefit है कि आपके dependency खतम हो जाएगी दूसरा किसी को no monthly tips charges यानि कि अभी जो market में चल रहा है कुछ company भी हैं जो monthly charges लेती है MLM करती है Forex markets related या other और भी markets related तो ऐसी company आचुकी है market में जो monthly tips के charges लेती है और वो tips provide करती है तो यहाँ पे ऐसा नहीं है one time आपने OPGM की fees paid कर दी जो अभी फिलाल 275 डॉलर है one year के लिए next month में इसकी fees बढ़ने वाली है यह offer चल रहा है 275 डॉलर almost 20,000 इसको हम कह सकते हैं बहुत ही छोटा सा amount है जिनको Forex market पता है उनके लिए तो यह कुछ भी नहीं है 275 डॉलर because Forex market के बारे में एक चीज़ कही जाती है कि यह एक समुंदर है अगर आप इस समुंदर के अंदर से बहुत सारा हजाना निकालना जान सकते हैं तो समाझ लीजिए कि यह 275 डॉलर आपके लिए कुछ भी नहीं है तो वो खजाना निकालने के लिए वो बेनेफिट दिलाने के लिए OPGM आपको पूरी हेल्प करेगा तो सबसे पहली बात कि आपको यहाँ पे मंतली चार्जेस नहीं देने वन टाइम पे करना है और Forex market में अगर आप किसे से टिप्स ले रहे हैं तो वो टिप्स की कोई टाइमिंग नहीं होती है सुबा से शाम तक कभी भी वो टिप्स आ सकती है और हर टाइम आपको अविलेबल होना चाहिए आप या तो आपके अगर आप मोबाइल से ट्रेडिंग करते हैं तो वहाँ पे आपको हमेशा अविलेबल रहना चाहिए चांसे है कि आप टिप्स मिस कर जाओ ठीक है चांसे है कि आप जब ट्रेडिंग करना चाहते हो वो टाइम पे टिप्स ही ना आ रही हो ठीक है तो ऐसा मतलब इसमें फिक्स टाइम आप नहीं कर सकते हो अगर किसी और से आप टिप्स ले रहे हो वो अपने मरजी से टिप्स देते हैं वो जब भी उनका टाइम बनता है या जब भी उनके पास ट्रेडिंग टिप्स आती है तो वो लोग टिप्स प्रवाइड करते हैं लेकिन यहां पर ऐसा नहीं है, यहां पर जब आप ले लेते हैं, तो जब आप ट्रेड करना चाहोगे, उस टाइम पर मान लीजिए, आप सुबह 10 बज़े से दो बज़े तक ट्रेडिंग करना चाहते हैं, तो आप सुबह 10 बज़े अपना लैप्टॉप PC on करके, MT4 terminal on करके login करेंगे, और जितने भी pairs पे आपने अपना OPGM को लगाया हुआ है, सेट किया हुआ है, तो आप देखेंगे, कि आपको उस time period में आपको signal आना स्टार्ड हो जाएंगे, तो आपका एक तो यह बहुत बड़ा headache खतम हो जाएगा, कि आपको हर time alert नहीं रहना है, आप जब भी trading करेंगे, अपनी मर्जी से बैट करके trading करेंगे, आपका time आप खुड decide करेंगे, तो यह एक limitations, boundings खतम हो जाएगी, कि मुझे पुरा दिन trading करना है, ऐसा कुछ भी आपको नहीं रहेगा, तो यह एक बहुत बड़ा benefit है इसका, तो ओपी जेम के बहुत सारे benefit है, उसमें से कुछ benefits मैंने भी आपको बताएं, जब आप इसको buy करके use करेंगे, तब आपको समझ में आएगा कि कितना बैतरी यह एक product है, यह एक service है, जो आपको आपकी trading को next level पे पहुचाएगी, तिसरा जो part हम इस वीडियो में भी cover करने जा रहे हैं, वो है FX trading की basic information, ठीक है, for trading normally or by using OPGM system, यानि कि जो लोग अगर OPGM के बिना भी trading कर रहे हैं, तो उनके लिए भी normally जो trading कर रहे हैं, उनके लिए भी यह information काम आएगी, या OPGM के साथ अगर गोई trading कर रहा है, तो उनके लिए तो यह information काम आएगी, तो देखते हैं, FX trading की basic information जल्दी जल्दी देख लेते हैं, यह important part है, जिन लोग को यह सारी चीज़े पता है, वो वीडियो को skip कर सकते हैं, directly वो आगे से, जहां से हम performance चेक करने वाले, वहाँ पे जाकर के वीडियो को देख सकते हैं, तो हो सकता है यह वीडियो 30 minutes, 40 minutes का हो जाए, लेकिन important वीडियो है, आपको देखना चाहिए, यह नहीं भी buy करते हैं, उनके लिए भी कहीं न कहीं यह चीज़ काम आएगी, तो FX trading जब हम start करते हैं, Forex trading, तो इसमें basic चीज़ें कुछ जो हमें पता होनी चाहिए, उससे related यहाँ पे कुछ topics में cover कर रहा हूँ, जैसे what are lot size and how much earning it gives on per pips, यह basic सवाल लोगों का आता है, कि सर जब trading करते हैं, Forex market में, तो उसमें lot size होता है, यह बड़ा confuse करता है lot size, यह क्या होता है और इसमें मतलब हमारी earning किस तरीके से decide होती है, तो देखिए, सबसे पहले मैं यह बताना चाहूंगा, यह जैसे हम shares वगेरा buy करते हैं, share market में तो Indian rupees से buy करते हैं, यह crypto में अगर हम trading कर रहे हैं, तो BTC से अलग pair पर हम trade करते हैं, तो BTC हमारी base currency होती है, उससे हम buy कर रहे होते हैं, other currency को, और sale करके फिर हम BTC कमा रहे होते हैं, या share को हम खरीद के Indian rupees में बेचते हैं, तो उसके against में हमें share मिल रहा होता है, वैसे FX market में जब हम trade करते हैं, तो हमारा base currency होता है, वो US dollar होता है, ठीक है, US dollar होता है, और यहाँ पर यह जो अलग-अलग lot size होते हैं, यह lot size के बदले में जो हमारी earning होती है, वो US dollar में ही होती है, ठीक है, तो पहले तो देख लेते हैं कि कॉम-कॉम से lot size हैं, और यह किस units में हैं, पहला है micro lot size, जब भी आप trade करोगे, जैसे मैं live दिखाई देता हूँ, जब भी आप mt4 पर trade करोगे, new trade, new order पर जाओगे, तो यहाँ पर देखिए volume का एक option है, यही lot size है, ठीक है, जैसे 0.1, 0.2 से लेके आगे के जो भी lot size है, तो यहाँ पर आप lot size decide करते हैं, उसके बाद आप buy या sell करते हैं, तो यह वही है, अब इसको हम देखते हैं, कि यह अलग-अलग categories क्या है इनकी, सबसे पहला है, micro lot size, micro lot size जो है, वो 0.1 से शुरू होता है, यानि सबसे पहला जो इसका minimum lot size है, वो है 0.01, ठीक है, फिर आगे बढ़ता है, यह 0.02, 0.03 से लेके 0.09 तब, यह जितने भी 0.01 से लेके 0.09 तक, जितने भी lot sizes है, यह सारे के सारे micro lot size कहलाते हैं, ठीक है, अब होता यह है, कि अगर आप 0.01 से कोई trade कर रहे हैं, तो उसके against में क्या होगा, कितनी earning आपको होगी per pips, तो मान लीजिए, आपने 0.01 से trade दिया, तो जब भी एक pip का moment होगा, यानि कि एक pip उसे कहते हैं, कि जिसे एक रूपिये में 100 पैसे होते हैं, ठीक है, और अभी अगर डॉलर का price समझ लिए चल रहा है, 75 रूपीस 0.52 पैसा, ठीक है, और वैसे अगर वो 75 रूपीस 0.53 पैसा हो जाता है, यानि एक पैसा बढ़ जाता है, एक पैसे का moment वो करता है, तो उस पैसे को यहाँ पे pips moment कहा जाता है, ठीक है, उस moment को यहाँ पे pips में count किया जाता है, चाहे वो पैसे में मुमेंट हो रहा हो, चाहे वो सेंट में मुमेंट हो रहा हो, चाहे वो यूरो के करंसी के कुछ पार्ट में मुमेंट हो रहा हो, तो वो सब कुछ पिप्स कहा जाता है, तो वो एक पैसे का मुमेंट जो भी है, अगर हो रहा है, या एक सेंट का मुमेंट अ का लॉस होगा ठीक है पर प्मिप्स यानि कि एक भी पैसे का मुप मेंट होगा चाहे आपके फिवर में आ रहा है तो टैंसेंट का ऐसे हो आपके अगेंस में जा रहा है तो टैंसेंट होने वाला है और अगर यह आपके अगेंस्ट में चला गया 10 pips और आपको lot size 0.01 है तो आपको $8 का loss होने वाला है तो यह है micro lot size और यह इस तरीके से earning देता है इसके बाद है mini lot size mini lot size आता है 0.10 से start होता है 0.20 0.30 या बीच में आप इसको इस तरीके से भी बोल सकते 0.11 या 0.15 यह सारा का सारा जो है mini lot size में आता है ठीक है तो इसमें क्या है कि हम mini lot size से trade कर रहे है तो एक pip के moment पे हमें $1 का या profit होगा या loss होगा जैसे हमें micro lot size में 1 pip पर 10 cent का profit या loss हो रहा था same उसी तरह यहाँ पे 0.1 से अगर हम trade कर रहे हैं यानि कि mini lot का सबसे mini size हम use कर रहे हैं तो उसमें हमें एक pip के उपर $1 का profit या $1 का loss हो सकता है depend करता है market आपके favor में आ रही है या आपके against जारी है ठीक इसी तरीके से standard lot है standard lot 1.0 से start होता है 1.0, 2.0, 3.0 4.0 या जो भी 5, 10, 12, 15, 20 या 1.1 हो ठीक है तो यह जितना भी होगा या 2.5 हो या 3.5 हो, 3.9 हो यह जितना भी 1.0 के बाद जितना भी होगा यह सब standard lot में count होगा और एक standard lot से अगर आप trade करते हैं तो आपको एक मेंट 1.0 तो आपको क्या होगा एक पिक के मुमेंट पे 10 डॉलर का या तो बेनेफिट होगा या 10 डॉलर का आपको लॉस होता है तो यह है हमारा lot size जो decide करता है आपका profit और लॉस तो जब भी आप trade करते हैं तो यह lot size important है इसको जानना जरूरी है कि कितने lot size से आपको trade करना है क्योंकि अगर आपका account बहुत छोटा है जैसे 500,000 डॉलर का और आप अगर one standard lot से trade कर रहे हैं तो आप अपना account बहुत ही risk में डाल रहे हैं तो इस तरीके से आपको पहले देखना है कि आपका account कितना बड़ा है account का size क्या है उस हिसाब से आपको lot size यहां पर decide करने है इसी को इसी से related एक part है lot size जब हम मेरे साब से मैंने यहां पर दिया हुआ है my money management part वैसे money management part सब अलग-अलग बताते हैं जो मैं बता रहा हूँ मेरे साब से अगर किसी का thousand dollar का account है ठीक है और उसका leverage उसने लिया हुआ है one is to three hundred minimum मिल जाता है हर broker पे या one is to five hundred भी मिल जाता है तो यहां पर मैंने one is to three hundred ही पकड़ा है तो फिलाल इसको हम देखते हैं कि अगर one thousand dollar के account से अगर कोई start कर रहा है तो उसको कोई भी trade open करना है तो उसको zero point one lot से जादा इस्तेमाल नहीं करना है अगर वो normal risk लेने वाला है जो high risk लेते हैं वो अपने इसाब से decide कर सकते हैं लेकिन नॉर्मली मेरे इसाब से मैं जो बता रहा हूं कि अगर आपका 1000 dollar का account है तो एक trade आप जब भी open करेंगे वो zero point zero one यानि कि आप many lot से start करेंगे वैसे ही अगर 1000 dollar से कम का अगर आपका account है 500 dollar लगे रहा का तो आप micro lots में trade करेंगे इसके बाद जैसे अगर आपका 3000 dollar का account है तो आप 0.3 से हर trade करेंगे 5000 dollar का है तो 0.5 से हर trade आप use करेंगे और 10,000 dollar का account है तो आप one standard lot size से आप trade करेंगे जो जिसे होगा यह कि आपका जो money management है जो आपका account है उससे related आप trade कर रहे हैं तो कभी market आपके against में चली भी जाती है तो आपका account wash out होने के chances बहुत कम रहेंगे ठीक है तो यह भी जानना ज़रूरी है हमें कितने account पे कितना lot size हमें use करना चाहिए ठीक है इसके बाद risk to reward अब risk to reward क्या होता है जैसे कोई भी हम business करते हैं तो जैसे मान लीजे कि मैं अगर कोई की mobile buy कर रहा हूं ठीक है sell करने के लिए और वो mobile की कीमत है 5000 रुपीस मैंने buy किया 5000 मैंने अपने risk पे लगाए मेरे पास एक लाग का capital है ठीक है और मुझे मतलब तहीं से मिल गया 5000 में offer में और उसकी actual कीमत जो चल रही है 15,000 चल रही है ठीक है तो मुझे पता है कि 5000 के risk पर मुझे 15,000 का reward मिलने वाला है तो यह risk to reward ठीक उसी तरीके से है यहाँ पे मैं जो यहाँ पे मैंने define किया हुआ है वो यह है कि आपको कम से कम 1 इस्टू 3 का risk to reward लेके चलना है अब इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि आप जब भी trade करोगे माल लीजिए अगर आपका stop loss 10 pips का है ठीक है तो आपका take profit 30 pips का होना चाहिए इसको बोलेंगे 1 इस्टू 3 ठीक है वैसे OPGM में 1 इस्टू 5 से लेकर के 1 इस्टू 7 1 इस्टू 10 तक का भी profit मिलता है लेकिन जो set of rules में अभी आपको दे रहा हूँ उसमें हम minimum risk to reward यूज़ कर रहे हैं वो है 1 इस्टू 3 जो कि बहुत बढ़िया risk to reward माना जाता है कि अगर आपके trade 1 इस्टू 3 risk to reward से चल रहे हैं तो आप बहुत अच्छा profit पना सकते तो आपको इतना समझ में आगया होगा कि अगर 10 पिप का हम risk ले रहे हैं तो reward हमारा होना चाहिए 30 पिप्स का यानि कि SL हमारा 10 पिप्स का है तो TP हमारा 30 पिप्स का होना चाहिए यहाँ पर मैं dollar use नहीं कर रहा हूँ क्योंकि dollar use करने पर होगा यह कि आप कभी standard lot से trade कर रहे हैं कभी कम से trade कर रहे हैं तो उस time पर system गड़बडा जाएगा तब आपको समझ में नहीं आएगा कि आपका risk to reward आपको कैसे set करना है तो जो भी आप lot size यूज़ कर रहे हैं उसमें आपको risk to reward हमेशा pips में decide करना है 10 pips का अगर risk ले रहे हैं तो 30 pips का हम reward यहाँ पर minimum लेके चलेंगे वैसे ही अगर माल लीज़े कि आप अगर 20 pips का risk ले रहे हैं तो 20 का 3 times कितना हो गया 60 pips 60 pips का आपका reward रहेगा यानि जब भी आपको loss होगा 20 pips का होगा जब भी आपको profit होगा 60 pips का होगा तो यह है हमारा risk to reward तो यह according to time frame decide किया जाता है according to trade decide किया जाता है मेरे इसाब से जादा तर यह time frame पे based होता है risk to reward किस time frame में आप काम कर रहे हैं तो उस हिसाब से आपको risk to reward major करके वहाँ पे आपको follow करना होता है ठीक है अब माल लीजिए कि इसको मैं dollar में बताना चाहता हूँ जैसे आप 0.01 lot size use करके trade कर रहे हैं और आपका risk to reward है 10 pip का risk है और 30 pips का reward है तो होगा यह कि अगर आपका SL hit होगा तो आपको 10 dollar का loss हो जाएगा लेकिन अगर आपका जब भी TP hit होगा तो आपको 30 pips का profit होगा क्योंकि 0.01 lot size पर 1 pip पर moment जब भी होता है तो उस पर हमें 1 dollar का profit होता है तो यहाँ 10 pips के moment पे 10 dollar का loss है 30 pips के favor में जो move होगा उस पर 30 dollar का profit होगा तो यह कुछ basic part था effects trading का ठीक है तो इसमें लगबग हमारा 30 minute तो होई चुका है तो जिन लोगों को यह चीज़े पता है वो इन चीज़ों को ना देखते हुए आगे directly अब जो video start हो रहा है पीजियम के बारे में के उपीजियम से मंतली कितना हम कर सकते हैं उसको जरा हम चेक करेंगे ठीक है मेरे साफ से हम सरिफ एक ही पेर को चेक कर पाएंगे की काफी time हो जाएगा अगर हम 3-4 पेर को इसमें चेक कर रहेंगे तो फिलाल मैं एक पेर को जैसे सबसे सबसे strong जो पेर माला जाता है euro usd को ले लेते हैं अब euro usd को मैं चेक कर रहा हूं 15 minute के time frame ठीक है और इसको हम July 2019 में चेक कर रहे हैं इस वीडियो में नेक्स्ट वीडियो में August के चेक करेंगे फिर उसके नेक्स्ट वीडियो में September फिर October November December ऐसे करते हुए हम चेक करते आएंगे जब भी जितना जितना time मिलेगा हम उस वीडियो में अपना cover कर लेंगे तो फिलाल अभी हम इसको चेक करते हैं कि July 2019 में ओपी जीम से अगर आप trade कर रहे होते तो आपको क्या benefit होता ठीक है उससे पहले मैं कुछ चीज़े यहां पर बताना चाहूंगा अभी हम EURUSD को चेक करने वाले हैं तो और वो भी 15 मिनेट पे चेक करने वाले हैं जब भी हम trade करेंगे यह पांच rule को हमें ध्यान रखना है अगर हम यूज़ कर रहे हैं तो यह पांच rule हमेशा ध्यान रखने हैं और इसको ही follow करते हुए trading करने हैं पहला rule यह है कि रिस्टू रिवार्ड हमेशा रखना है बिना रिस्टू रिवार्ड ट्रेडिंग नहीं करने हैं चाहे वो 1 इस्टू 3 का हो चाहे वो 1 इस्टू 5 का हो फिलाल आप जब नए इस ट्रेडर होंगे तो आपको मैं रिकमेंट करूँगा एक से दो महिना वन इस्टू 3 से आप ट्रेड करें जब आपको इसको बढ़ा सकते हैं तो 1 इस्टू 3 से आज हम इसको चेक करने वाले हैं ठीक है तो इस्टू रिवार्ड हमेशा रखना है साथ में जब भी ट्रेड प्रॉफिट में जाएगा सर्टन लेवल पे माल लेजिए अगर हमने 15 पिप्स का स्टॉप लॉस रखा है और 15 पिप्स का स्टॉप लॉस रख इसल को ब्रेक इवन ब्रेक इवन नीकि नो प्रॉफिन नो लॉस ब्रेक इवन पर हम कब लाएंगे जब हमारे मार्केट इसे के लूकर साफ़ें वहां पर हम अपने स्टॉप peaks को ड्रैड कर देंगे जिससे होगा ये कि अगर market फिर से reverse आती है पैक आती है तो हमारा stop loss break even पे close हो जाएगा यहाँ पे मतलब हमें न profit होगा ना loss होगा तो इसमें हम जो check करेंगे एक तो TP देखेंगे जो भी trades हम देख रहे हैं इसमें TP हिट होने पर जो profit होगा उसको यहाँ पे हम लिखेंगे stop loss जब जब हिट होगा तो stop loss को यहाँ पे हम लिखेंगे SL trail करके अगर हम profit कमा रहे हैं तो उसको भी यहां लिखेंगे और break even पे जो भी trade close होंगे उसको भी यहां पे हम लिखेंगे जिससे हमें पूरा पता चल जाएगा कि यह पूरे month में जो भी trading हुई है उसमें हमारा result किस तरीके से आ रहा है तो यह वही चीज़ है break even फिर इसके बाद SL trailing में बता रहा हूँ कि अगर मान लिजिए यहां पे यह 10 pips पे profit हो रहा था तो हमने break even पे SL को trailing कर दिया लेकिन अगर यह profit बढ़ता जाएगा 15 pips 20 pips हमारा target है 45 का तो मान लिजिए यह अगर 20 pips पे आ जाएगा profit हम जैसे मान लिजिए 5 pips पे ले जाएगे पिर जब यह 25 होगा या 30 होगा तो इसको हम और 10 pips इस पे भी बढ़ा जाएगे यानि कि यह 15 पे चला जाएगा तो इस तरीके से हम trail भी करेंगे 10 pips पे आने पे हम break even पे ले जाएगे 15 pips पे आने पे हम इसको trail करके 5 pips पे ले जाएगे 30 पे जाने पे यह 15 पे चला जाएगा इस तरीके से हम इसको trailing भी करेंगे जो लोग trading करते हैं वो इस बात को easily समझ रहे होंगे कि SL trailing क्या होती है ठीक है तो उसको भी हम देखेंगे तो SL trail होने पर जब भी हमारा SL hit होगा तो उस पे जो profit हमें मिलेगा उसको हम यहाँ पे count करेंगे ठीक है साथ साथ don't यहाँ पे re-entry if SL hit but market re-go in favor side कभी कभी क्या होगा signal आने पे आप entry करोगे तो आपका जैसे 15 pips का SL है तो वो SL hit हो जाएगा लेकिन वापस से market घूं के favor में आएगी जैसे अगर आप buy कर रहे होते हैं तो buy करने पर जैसे ही आप भी buy करते हैं market sell की तरफ गई आपका stop loss hit किया लेकिन वापस से market घूं करके profit में जाने लगी और हमारा वो वाला ही signal अभी भी on है हमारा signal change नहीं हुआ है लेकिन हुआ यह कि हमारा sell hit होने से हम वो trade के बाहर होगे लेकिन वो trade अप profit देने वाला है तो उस सुरत में क्या करेंगे हम जब भी हमारा sell इस तरीके से hit हो जाएगा और market फिर से हमारे favor में जा रही होगी same signal पे तो हम re-entry ले ले लेंगे वहीं से जहां पे पहले entry हमने लीती है और फिर same signal को हम आगे follow करेंगे तो यह भी एक important चीज है ठीक है इसको भी हमें याद रखना है हमिशा इसके साथ साथ don't over leverage your portfolio यानि कि अगर आपका thousand dollar का account है ठीक है और signals तो इस पे काफी सारे अलग-अलग pairs पे आने वाले हैं क्योंकि यहां कोई limitation नहीं है कि आपको दो चार पांच pair पे इसको trade करना आप चाहे तो दस pair पे लगा के भी trade कर सकते हैं लेकिन मान लिजए 1000 dollar का account है और आपने 10 pair पे trading स्टार्ट कर दी अब 10 pair पे अलग-अलग 10 trade आज गये और आपने सबके सब trade लगा दिये तो कहीं न कहीं अगर सबके सब उस time पे वो trade SL hit कर जाते हैं तो आपके account पे काफे effect पड़ेगा तो ऐसा कभी भी नहीं करना है over trading नहीं करनी है over leverage नहीं करना है trading को ध्यान यह रखना है कि अगर हमारा account मान लीजे 1000 डॉलर का है और हम 10 pair पे trade करना चाहते तो फिर हमें lot size में micro lot size यूज करना है ना कि 0.1 का mini lot size फिर हम micro lot size से trade करेंगे ताके अगर हमारा stop loss सब पे hit भी हो रहा है तो हमारे account पे अपना फर्क ना पड़े यह सब चीजों का हमें ध्यान रखना है trading स्टार्ट करने से पेड़े तो अभी देखते हैं इन set of roles को follow करते हुए अगर हम euro usd में opgm के signals को देख करके trading कर रहे होते तो हमारा performance क्या होता अब हम चेक करना start कर रहे हैं लगबग 37 minute हो चुके हैं हो सकता है यही वीडियो वन आवर की हो जाए लेकिन इक इंपॉर्टन वीडियो है तो आपको इसको मिस नहीं करना है पूरा वीडियो देखना है तो start करते हैं euro usd पर मैं हूं 15 minute का मेरा यह चार्ट है ठीक है और मैंने और यह जो ग्रीन लाइन वर्टिकल लाइन देख रहे हैं यह टाइम सेट किया हुए मैंने के फ़र्स्ट जुलाई से हमें देखना है तो यह फ़र्स जुलाई यहां से start हो रहा है ठीक है तो वैसे अगर देखेंगे तो जो ट्रेड है एक सीनल पहले ही आ चुका है 28 जून को जो फॉलो करता हुआ 29 जून 30 जून 1 जुलाई से लिकर के 2 जुलाई तक जा रहा है तो यह ट्रेड में भी इंट्री बनती है लेकिन मैं इसको count नहीं कर रहा हूं ठीक है इसको हम छोड़ देते हैं यहां से start करते हैं चलिए दिखते हैं और हमारा रूल यह होगा इस setup में यूरो यूजडी के trading के setup में हमारा SL होगा 15 पिप्स का और TP होगा 45 पिप्स का ठीक है यानि जब भी हम trade कर रहे हैं तो हमारा stop loss है 15 पिप्स का और take profit है 45 पिप्स का और बाकी rules भी हमें follow कर ले हैं है जब स्टार्ट करते हैं तो कि यहां पे यह हमेशा trade करने मिलता है तो होगा यहां कि यहां से में trade करने मिली का अगर मैं यहां से पे आया लेकिन हमारा stop loss hit नहीं हुआ अब हम profit की तरफ जा रहे हैं लगबख ये 10 pips profit में आ गया तो हमारा rule क्या था कि जब भी 10 pips पे हमारा profit आएगा तो SL को हम break even पे ले आएगे ठीक है तो इस trade में हुआ ये कि हमारा break even hit हो जाएगा यहाँ पे no profit no loss तो पहला trade जो हमारा close हो रहा है no profit no loss में close हो रहा है या आप 1 pips का break even की जगा आप 1 pips यूज़ कर सकते profit का तो मैं यहाँ 1 pips यूज़ कर रहा हूँ तो समझ लेजी यहाँ पे हमें 1 pips का profit होने बाद है यानि कि हम जीरो पे लाने के बजाए 1 pips profit पे इसको रखने वाले है not on break even है अब आगे देखते हैं next trade में क्या होता है यह candle पे call आया next candle पे हमारी entry होगी SL hit ने हुआ market नीचे जाई favor में लगबग 16 pips का यहाँ पे profit देके वापस market फूपर आ गई चीक है यह देखिए यहाँ पे entry हुई लगबग 16-17 का profit हुआ फिर से market उपर गई तो पहले तो होगा यह कि 15-16 pips जा रही है profit में तो सबसे पहले होगा यह इस trade पे कि जब भी 10 pips से हम आ रहे हैं तो break even पे आ जा रहे हैं लेकिन जब 15 पे जा रहे हैं तो हमारा SL trail कहां पे आने वाला है 5 pips से तो market जब reverse हो गई तो SL trail पे हमें benefit मिला 5 pips का यह मैं pips में count कर रहा हूँ बाद में हम इसको dollar में convert करेंगे और यह समझ के चलिए हम 0.1 का lot size यहानि एक pip पे हमें 8 dollar का profit या 1 dollar का loss होने वाला है अब देखिए इसमें re-entry का भी rule हमने रखा हुआ है SL hit होने के बाद फिर से market अगर हमारे favor में जा रही है तो जहां पे हमने पहले entry की थी वहीं से वापस से हम entry कर लेंगे तो अभी इसी case में हम देखेंगे कि यहां पे जब हमने entry की थी तो हमारा जब SL वापस से यहीं कही 5 pips पे hit हो चुका market अपोस गई वापस से rain tree का मौका दिया market ने तो वापस से rain tree इसी signal पे मिली यहीं कहीं अब क्या होता है वो देखते हैं यह 11 pips पे loss नहीं होगा क्योंकि 15 pips का हमारा SL है market यहां से favor में जा रही है almost 27 pips यहां पे profit हुआ 15 pips तक अगर 30 pips तक जाके आती तो 15 pips पे हमारा trade SL हिट हो जाता यहां पे अभी hit नहीं हुआ है यानि हम continue करने वाले है continue यानि कि 45 pips पे हमारा TP हिट होने वाले है तो इस trade में हमारा यहां पे TP हिट हो जाएगा यह हमारा TP काउंट होगा 45 pips का ठीक है ओक क्या आप समझ रहे होंगे कि मैं किस तरीके से इसको back test कर रहा हूँ और आप लोग को बता रहा हूँ इसके बाद देखें यहां पे एक buy का signal आया अब यह buy का signal जो है इस candle पे आया तो उसके बाद वाली candle पे हमें entry मिलेगी 13-14 pips पे आया यानि कि हमारा break even पे आ चुका है 1 pips पे और 1 pips पे आके वापस से यहां पे hit हो जाएगा लेकिन फिर से हमें entry मिलने वाली यह बात का ध्यान रखे तो पहले तो यह 1 pips हमें मिला break even का वापस से market हमारे favor में गई ठीक है हमें क्या करना है वापस से entry ले लेनी है वापस से entry लेने के बाद अभी देखते हैं यह 38 pips market profit में जाके नीचे 20 pips तब वापस आई तो कहीं न कहीं वापस से हमारा यह क्या हो गया SL trail हिट हो गया SL trail अगर यहां देखेंगे 38 pips पे जाने पर लगबग मैं पकड़के चलता हूं अगर 30 पे जा रहे थे तो 15 pips का होने वाला था 38 पे मैं यहां पे इसको 20 pips पकड़के चलता हूं 35 पे 20 होना चाहिए लेकिन मैं फिर भी यहां पे 20 pips पकड़ रहा हूं यह SL trail हमारा यहां पे 20 pips हिट हो गया अब हम re-entry नहीं करेंगे दो ही तरीके पे हमारी re-entry होगी या तो direct SL हिट हो जाएगा तब या break even पे SL हिट होगा तब SL trail किया हुआ SL वापस से हिट होता है तो हमें re-entry नहीं लेनी है छोड़ देना बहले ही फिर वो trade फिर से favor में चला जाए जैसे कि यहां पे जा रहा है इसको छोड़ देना है next trade पे देखते है next sell का trade है video थोड़ा बड़ा होगा लेकिन आपको एक information मिल जाए किस तरीके से OPMGM हमें signal provide करता है और किस तरीके से set of rules है हम अगर trading करते हैं तो कहा तग हम benefit ले सकते हैं यहां पे हमें send के entry मिल रही है यहां से होगा यह कि लगबख 14 pips का benefit हुआ तो हमारा जो break even पे आ चुका है तो इस trade में हम break even पे close हो जाएंगे इसके बाद वाले पे क्या होने वाला है शायद यह भी break even पे close है entry हमें यहां पे मिलने वाली है यह 10 पे आ गया यह भी break even 10 पे हमारा break even है तो दो trade हमारे यह break even पे close हो रहा है यानि की 1-1 pitch पे ठीक है इसके बाद और आगे बढ़ते हैं sell का trade मिल रहा है भी हमें इस candle पे हमें sell का trade मिला यानि next candle पे हमारे entry होगी यहां पे entry होगी next candle पे market favor में 10 pip नहीं आई तो यहां पे हमारा sell हिट हो जाएगा sell है हमारा 15 pips का तो यहां पे sell हिट हो जाएगा और साथ में एक नया trade हम आगे start करेंगे तो पहले मैं sell का लिख लेता हूँ कि पहला sell हिट होगी हमारा 15 pips का अब दूसरे buy के signal पे देखते हैं क्या होता है यहां पे हमें buy का signal मिला entry यहां पे मिलेगी sell हिट नहीं हुआ क्यों कि 15 pips का यहां पे 9 pips तब market नीचे गई 11 pips यानि 10 के उपर आने पे break even पे यह hit हो जाएगा तो यह trade हमारा break even पे close हो जाएगा यानि की 1 pips पे इसके बाद next trade दिखते हैं क्या होता है sell का trade आ रहा है इस sell का trade की entry हमें इस candle पे मिली और यह sell तो hit नहीं होगा अब directly हम देखेंगे तो लगबग यह हमें 45 pips दे ही देगा तो यह हमारा tp hit हो गया इसको count करते हैं tp ठीक है next trade पे जाते हैं देखते हैं क्या होता है set of rules कभी भी follow कर ले हैं otherwise आप ज़्यादा benefit नहीं कर पाऊँगे यहाँ पे entry मिली next handle पे अब profit में 13 पे गया यानि की 10 के उपर जाएगा break even हो जाएगा यहाँ पे break even है यह वाले पे stop loss होने वाला है तो एक पे break even है और एक पे stop loss है एक stop loss है और एक break even है इसके आगे वाले पे देखते हैं यह जो buy cut trade है यह इस candle पे आया है लगबग फेवर में गया 27 पिप्स इसके बाद return आ गया 27 पिप्स का मतलब लगबग 30 पे हम 15 पे आ रहे हैं तो 25 पे समझे लिए 10 पिप्स पे हमारा stop loss है ट्रेल होकर क्या आया है तो हमें यहां पे 10 पिप्स का यहां पे benefit मिलेगा अब रेंट्री नहीं करेंगे क्योंकि यह एसल ट्रेल वाला हीट हुआ है ना कि break even यह डारीक अब आगे का इसके आगे का देखते हैं इसके आगे का जो यहां पे अभी ट्रेड मिल रहा है ओ पीजीम से हमें सेल का मिला है तो एंट्री हमें यहां पे होगी यह देखिए यहां पे क्या हुआ लगबग 20 पिप्स आया यानि की हमें हमारा break even और रेंट्री हमें यहां नहीं बहुत है बहले फिर यह ट्रेड आगे बेनेफिट दे रहा है लेकिन यहां पे यह रेंट्री रूल के इसाब से यह रेंट्री नहीं बनती है अलाकि एट्रेट काफी हमें प्रॉफिट दे सकता था यानि 45 पिप्स तो मिली सकते तो इसमें लेकिन फिलाल रूल के इसाब से इसमें हमें 5 पिप्स मिल रहे है ठीक है तो रूल को ही फॉलो करना है इसके बाद है बाय की इंट्री जो की इस स्केंडल पे होगी और यह हम बेनिफिट लेने वाले इसके बाद सेल की इंट्री हमें मिलने वाली है सेल का ओल आया हुआ है तो सेल यहां के होगा एसल हिट नहीं हुआ क्योंकि 11 पिप तक ही गया अब प्रॉफिट में अगर देखते हैं तो यह लगबर 18 से 20 के उपर गया है तो मतलब 10 पिप का में यहां कम से कम बेनिफिट होने वाला है ऐसले ट्रिल हीट होगा लेकिन कम से कम 10 पिप का इसमें भी हमें प्रॉफिट होगा इसके बाद आगे पढ़ते हैं अब यहां पे बाई का ट्रेड है तो नेक्स्ट केंडल पे हमें इंट्री मिली दस पे गया यानि ब्रेक इवन पे हिट होगा फिर से रेंट्री मिलेगी हमें फिर से रेंट्री यहीं पे मिलेगी और अब फिर से बीस पे जाके नीचे आएगा तो पहले तो ब्रेक इवन का एक पिप मिलेगा और बीस पे जाके नीचे आ रहा है यानि कि दस पिप फिर से इसमें हमें मिलेंगे एसल ट्रेल के ठीक है अब आगे बढ़ते हैं यह लास्ट हमारा कॉल है इस महीने का जू जुलाई का ठीक है क्या आप देख सकते हैं कि यहाँ पे यह जुलाई मंत एंड हो रहा है यहाँ पे यह सेल का सिगनल है अब यहाँ पे क्या हो रहा है यह देखते हैं लगबग 25 पे जाके यह रिटन आया है तो यहाँ पे हमें पंद्रा पिश्टा यहाँ पे भी हमें इसले ट्रेल के जरीए मिल रहा है तो जादा तर आप देख रहा है यहाँ लेकिन स्टॉप लॉस देखेंगे तो आप यहाँ पे आप सिर्फ दो स्टॉप लॉस हिट हुए यह टोटल ट्रेड अगर मैं काउंट करूं लगबग 20 ट्रेड हमें यहाँ पे करने के लिए मिले जुलाई मंत में यानि 20 सिगनल्स हमें मिले और जो रूल हमने फॉलो किया उस रूल के हिसाब से टेक प्रॉफिट जो हुआ हमारा वो कितने पिप्स का हुआ स्टॉप लॉस के जरीए हमारा 30 पिप्स माइनस हुआ एसल ट्रेल के जरीए जो हमें बेनेफिट मिला उसको काउंट कर दें यह 85 पिप्स का मिला है और ब्रेक इवेन के जरीए जो 11 पिप्स का प्रॉफिट हुआ है वो 7 पिप्स का यानि आप टोटल देखते हैं कितना हुआ एक तो 90 पिप्स फिर है 85 पिप्स फिर है 7 पिप्स अगर यहां पे मैं चेक करूँ 182 पिप्स का यहां पे हमें ग्रॉस प्रॉफिट हुआ है और साथ में 30 पिप्स का हमें लॉस हुआ है यानि अगर मैं actual profit का हूँ तो 152 pips का हमें मिला है चीक है अब यह जो 152 pips का हमें profit मिला है यह actual में मैंने सर्फ बताने के लिए आपको बताया set of rules अगर हम यह आपे थोड़े से change करें अगर मैं यह तरीके से रख़ूं के 20 pips के बाद अगर रखूं तो maximum यह जितने भी ट्रेट्स थे जो 15, 10, 10, 10, 10, 5, 10, 20 वगेरा जो हिट हुए इसमें से ज्यादा तर ट्रेट पर हिट हो जाता लगबग आधे ट्रेड यानि अगर यह दस ट्रेड है तो पांच ट्रेड पे हमें 45-45 pips का profit मिलता और यह जो हमारा total overall 152 का benefit हुआ है यह लगबग 2500 pips के उपर चला जाता तो फिर भी अगर आप देखेंगे safer side set of rules को अगर follow करते हैं तो किस तरीके से हम अपना stop loss बचा सकते हैं ठीक है और साथ में हम safely किस तरीके से OPGM को use करते हुए trading करके यहां से एक अच्छी income ले सकते हैं यह एक pair की income मैंने बताई तो अभी वक्त नहीं है कि मैं और आगे cover करू लेकिन next वीडियो में मैं सिर्फ इसी को testing करूँगा जैसे अभी यहां पर मैंने जुलाई को cover किया है तो audio USD, USD JPY और GBP USD या यह जो 5 बेचेवे pair है सब का मैं जुलाई का डेटा शेक करके आपको next वीडियो में बताऊँगा तो अब आपको एक अंदाजा मिल ही गया होगा कि OPGM को use करके monthly हम कितना अन कर सकते हैं देखें fix तो नहीं है लेकिन मैं जो देख रहा हूँ मैंने जो test किया हुआ है उस हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ कि आप 1000 Pips monthly easily इसको use करके earn कर सकते हैं 1000 Pips को अगर आप 0.1 lot size से count करते हैं तो 1000 dollar होटा है 1000 dollar का मतलब आज के इसाब से 70 to 75,000 रुपीज की आप earning कर सकते हैं और आपको करना यह है कि आप trading वैसे करी रहें या नहीं कर रहें अगर start करने जा रहें तो आपका खर्च expense जो होने वाला है एक तो यह one time OPGM के लिए आपको 275 dollar पे करना यानि 20,000 और अगर आप 1000 dollar का account लेकर के start कर रहे हैं यानि कि उसमें आपका 70 to 75,000 जाएगा overall मतलब कि 1,000,000 के अंदर अंदर यह आप trading start कर सकते हैं और यहाँ पे 1,000,000 के investment पे अगर 70,000,000 या मैं यह कहूं कि 50,000 या यह कहूं कि 25,000 भी अगर आपकी earning आप कर पा रहे हैं तो इससे best income घर बैटे आप नहीं कर सकते हैं ठीक है तो यही बताना था इस वीडियो में कि OPGM किस तरीके से काम करता है कहां तक हम इससे income कर सकते हैं आगे मैं और भी वीडियो इसकी बनाओगा OPGM की live trading की भी बनाओगा और FX trading से related basic information वाली और भी वीडियो बनाओगा जिसमें आपको और भी information मिलेगी किस तरीके से FX trading को हम एक career बना के यहां से अच्छी earning कर सकते हैं यहां सेटमार, क्या ज discour़ी बनाओगा, क्या झान display सत्वाले ड Holz एक दोड़ी सेटमा करेंदते हैं बनाओगा.. कया यह घ्कता, देखियो उुक्ता, तेके स सकते हैं, कैम वालूगगा बनाओगा हैं आगे मेफारें जो इससे से से क्या हम आता हो आपगा हैं, क्या आमदा द